कि अंजी वाई तो कैसे हो सारे तो सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहरा हूं कि आप अपने चैनल पर जो है डीजे दिनेश तो चाना पर रिमिक्स वीडियो नहीं आएंगी जो रिमिक्स सॉंग्स हम डालते थे वो नहीं आएंगा भी क्योंकि कुछ टेक्निकल इस्य यकि अप्डेट होती है जब भी कुछ हा नहीं होता है वीडियोगरे डालते हैं तो इसी में अपडेट करते हैं मैंने आप आपसे को मैंने आपको दूसरी बात मैंने आप बताय हो बहुGU कि कि अभी अपने जो चैनल पर है सॉंग्स नहीं डलेंगे कुछ और ट्राइब करेंगे तो आप मेरे को बताओ मेरे को क्या ट्राइब करना चाहिए मेरे को क्या बनाना चाहिए और भाई अगर आपको नहीं पता है कि जो मिनी मिलीशिया है वो एक गेम है क्या गेम है कैसा गेम है तो आप इसको देख सकते हो यह वीडियो हमने लाइव की थी मिनी मिलीशिया की लाइव स्ट्रीमिंग की थी तो आप इसको देख लो कि क्या कुछ है और बागी आज जो हम बात करने वाले हैं वो फोन पे के बारे UPI ID है तो उस पे कैसे पैसे ट्रांसफर करते हैं सारा कुछ देखते हैं तो भाई सबसे पहले तो अगर आपको बैंक अकाउंट लिंक करना है तो आपको यहां पर तो सेल्फ में जाओ अब मालो मेरा यह बैंक अकाउंट है यह मैंने पहले से इसमें एड़ किया हुआ है तो मिर को अब दूसरा डंक मैंटन एड़् करना है तो वहाँ पर एड़ बैंक अकेजो अपना जो बैंक है आपवो सेल्फ कर सकते हो इसमें लगबग सारे बैंक को दिए प्रफित हुएँ वह एड में काउंट है हो सौने मैंने स्थुलेक्ड क्या यहां पर अब यह कुछ bank details मेरी ज को है निकाल रहा है यह account है मेरा यह account number है last के state bank of India में है North world में मेरा account है branch है यह aFC code है कि स्कृति सेविंग अगाउंट है मेरा ठीक है और इस account की जो भीम ू-्पि-Ai-i-d है fon पे पे वह fon पे पे जो है भीम you moins मेरी यह है ठीक है तो और अगर मेरे को किसी को अकाउंट का बैलेंस चेक करना है तो यहां से कर सकता हूं और किसी को मनी भेजनी है मेरे पासवर्ड सेट करने के लिए होगा कहेगा जो कि भीम यूपी पिन होगा अगर आपको पासवर्ड मान लिजी मुझे याद नहीं है तो यहां से मेरे सेट भी कर सकता हूं पासवर्ड को इसमें सिर्फ जो है मिरे को डेबिट कार्ड के जो लास्ट डिजिट से सिक्स ठाएगा तनाव मुझे अपने ही अकांट से अपने एक अकउंट से और दूसरे अकांट में पैसे बेजने हैं तो मैं यहां से सेल्फ करूंगा ठीक है यानि कि मुझे in खुद को ही पैसे भी इनिन अब मुझे कोंसे बेंक में बेजने यह देखिये यहां पर क्यार है सैंड टू सेंड़ jangका का मतलब है कि मंद्रके उम्हें कोन अकाउंट ट्राफ़रण押 कर दे सकते हैं अगर आपको नहीं देना है मैसिज कोई दिक्कद नहीं अब आपक्सक्ते हो आपके अकाउंट नम्बर लास्ट त्मयें यहां पर और इस अकाउंट से आपके पैसे जो है debit किये जाएंगे अगर आपको इससे नहीं करने है debit तो आप कोई दूसरा account है आपका तो उससे भी add account पर करके यहां पर और उसको add करके आप कर सकते हो ठीक है अभी मुझे अगर change करना है यहां से कि भही मेरे को इस account new這邊 है वो लगाने मुझे तो मैं अपने com でता हूं और वीडियो को पोज कर देता हूं फिर Golden में आप से बात करता हूं अबसाई आँभार है मैं एपने जो पिन थे व लगा दिया है यहाँ पिन लग गए है कि जब भी को तो आया था यहाँ पर राइट का निशान उससे क्लिक कर दिया यहाँ पर आया था और राइट करने के बाद में अभी यह दिखा रहा है ट्रांजक्शन पेंडिंग मतलब कि अभी पैसे ट्रांसफर नहीं हुए है और यह मेरी ट्रांजैक्शन iPh Third ア आईडिया घई हैQué कि आप देख सकते हो अब देखिए यह रहा हो गया है मतलब कि आपके पैसे जो है हो गया タ्रांसफर और इस एकाउंट में हुए है हजार रुपय होए है एजसव करे ये डेट किसे मतलब कौन से काउंट से कटए है इस एकाउंट से कटे हैं और आपको गर मेरे पास message आ गया है कि आपके account से यूर account ये वाला मेरा account है ठीक है debited from rupees 1000 रुपए से debit कर दिया गया है कितने तारिक को 11 तारिक को और कितने बजे ठीक है UPI के दुआरा है UPI के reference number ये हैं तो इसमें पूरा message में दिया हुआ है कि कैसे क्या कुछ किया गया है उसके बाद में हम back चलते हैं अब मान लीजिए मेरे को कोई मेरा bank account देखना है कि मेरे कौन से कौन से bank account लगे हुए तो चलिए उसके लिए my money में चाहिए यहाँ पर नीचे जो यह आपको अगर wallet देखना है तो यहाँ पर जाएंगे phone pay में उसके बाद में जियो मनी देखना यहाँ पर फ्री चार्ज का भी दिखाएगा एटल मनी का भी ओटो पे में क्या होता है ओटो पे में अगर आपके कोई bills वगए रहे हैं ओटो पी दिखा देता हम आपको आपको कोई setup करना पड़ेगा और अगर आपके कोई bill है या फिर आपका mobile का recharge खतम हो जाता है तो यह अपने आप Wat shooting तो यहां से कर सकते हैं दो है सिंपली देखें यहां पर आपका और कांट है तो वह वह भी आप यहन से कर सकते हों दूसरा appeal मैंने यहां पे स्टेट बेंक का लिया हुए नरोलिस्टी कोट्डूर जो भी है ठीक है क game you pay है यह देखे हैं यहां पर तिक मासी तो नग्लब है कि यहां पर पंजयाव वाला जो अकउंट है वह मेरा प्राइमरे काउंट है अगर पैसे आते हैं या फिर पैसे डरानसफर करता हूं तो प्राइम्रे अकाउंट हो तो घृत होते हैं जो इसको रहनों तो हम फो Kanye Inc हो जाएगा मेरे को नहीं करना है ओके इनफ चलता हूँ आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो आपके कॉंटेक्ट को पैसे बेजने हैं तो यहां पर आप जो ए टू कॉंटेक्ट्स है इस पर क्लिक करिए इस पर क्लिक करने के बाद में उस कॉंटेक्ट के पास आप पैसे बेज़ सकते हो सर्च करो कॉंटेक्ट को मान लेजिए मैंने यह सर्च किया ठीक है इसको भीजने तो मैं तो इसने सिंप्लिह उस क्लिक किया यहाँ पहा गया है यह जो नमबर आगया है ठीक है कितने पैसे बहुत नहीं हो कर लिए मैसेज डाली जैसे मैंने आपको कॉंसे से काउंट से पैसे जोगे तो यहां पे मेरा पंजाब अचांट लिगा का और यह दूसरा ऑग्छा अगर आपको है डूसरे अकों से विजने तो आप को इसrium कर सकती हो और नैं इसकूंब कर सकते हो ठीक है और जैसे ही आप अमां, टाल यूदि पारूगे तो आपके क्यób के योपे बिर्मांग के आपका संड जाएगा दूसरी बात अगर आपको यूप爵ाइडी पे पे करना है तो यहाँ से आप जो यह भीम यूपयाई आइडी है तो यहां से पे कर सकते हो simply है बहुत simple है और तीसरा अगर आपको किसी bank account में करना है तो आप यहां से bank account पे click करके और इसको pay कर सकते हो add bank account करोगे ठीक है यहाँ पे जो यह आ रहा है यहाँ पर add bank account यह आप आप कर सकते हो add करोगे यहाँ पे आपको ifs co to aguard डाले हैं जो भी उसकाइफ से goda यहाँ पर अकाउंट नमबर डालने है यहाँ पर आपका account number दुबारा से डालने कन्फर्म करने हैं और यहाँ पर account holder name मतलब की जो account हो और किसके से फोन नमबर भी डाल सकते हो आप यह और निकनेम आप उसको क्या कहते हो यह भी डाल सकते हो तो यह दोनी चीज ऑप्शनल है बट जो यह शुरूवाली चीज़े हैं आफसे कोड अकाउंट होल्डर नेम और अकाउंट नमबर यह तिनों मेंडेटरी फिल्ड हैं मतलब आप से बैंक अकाउंट पर जाओंगा ठीक है अब मेरे को कौन से अकाउंट में डालने हैं एकाउंट में डालने हैं और डेविट कौन से से होंगे मेरे पंजाब वाली बैंक से होंगे कितने डालने हैं मैं यहाँ पर सिंपली करूंगा और क्लिक हो जाएंगे मेरे ट्रांसफर कि यहां पे यह तो अकाउंट का है अकाउंट के लिए जो और जो ऑप्षन है यह पे सिर्फ अकाउंट में ही आप जो है UPAID बगरा नहीं कर सकते हो यहां पि सर्च करके कर सकते हो कि मैंने जो है मेरी यूप आइडिया फिर कॉंटेक्ट वगरा तो दोनों चीजे सेम ही है यहाँ पर मेनली अकाउंट के लिए दिया गया है कि अगर आपको अकाउंट में ट्रांसफर करने है पैसे तो वह कैसे करेंगे कुई भी अकाउंट पर क्लिक किजिए मैंने इंद्रीक किया थिक है कौन सेसे डैबिट करना है आप आप सेम अकाउंट पर जो है ट्रांसफर नहीं कर सकते हो फैसे महनली जी मिरेको पंजाब 15 पंजाब में को आपको दिखाएगा आपको कौन से bank का बैलेंस चेक करना है मानलेजे मेरे को पंजाब का करना है सिंपले क्लिक करूंगा यूप यिप नडालूगा और मेरा बैंक बैलेंस मेरे सामने आ जाएगा ठीक है इसके बाद में है split bill split bill का option जो यूज होता है वो ऐसे है कि आधा आधा वो भरेंगे तो ऐसे कर सकते हो अब request करना है किसी से money के लिए कि मुझे money की जरूत है पैसे की जरूत है या फिर उसके पास आपके contact नहीं है तो आप यहां से उसके contacted करके और उससे request कर सकते हो तो request करने के बाद में उसके पास एक message आएगा कि आप किसी ने request किया आप से money के लिए आपके नाम वगरा जाएगा ठीक है दूसरी बात यहां पर आप history में जाके चेक कर सकते हो कि कितने पैसे कहां पे कब transfer किये है क्या कुछ हुआ है ठीक है यह मैंने 10 रुपे पेटियम में transfer किये थे पेटियम की UPI ID से ठीक है और इससे SBI से मैंने transfer किये थे तो पूरा कुछ दिखा देगा कि कब किया था क्यों किया था कैसे किया था यह आपके जो है recent जो आपने किये हैं transactions वो आ जाते हैं जो आपके bank account और UPI के जो pin है ID है वो यहां पर show करता है आइट करना है आपी simply recharge पर जाएए ठीक है और कौन से मोबायल में नमबर में आप यहां पे नंबर डालो कि आपको कौन से नंबर पर यह ok और यहां से simply आप चेक करो कि कौन से operator पर आपको और आपका operator क्या है अपने आपको ले लेता है बट फिर भी अगर नहीं लेता है यहां पर amount डालना है और यहां पर यह विम यूपी आईडी दिखा रहा है मतलब account दिखा रहा है आपको कौन से अकाउंट से debit करने है और recharge कर सकते हैं आप यहां पर recharge का option एवलेबल हो जाएगा और रिचार्ट कर तो आप और बागी आप देखी सकते हो काफी कुछ है डेटी एच एलेक्टरिस्टी क्रेट गार्ड क्रेडिट कार्ड का ओप्शन साथ एवलेबल नहीं है अभी चलिए देखते हैं क्रेडिट काड अच्छा ये बैंक के लिए है कि आप अगर करेड़ कार्ड से कर देओ पेमेंट तो आपको कुछी कैस्वेक मिलेगा या फिर कूपर मगरा मिलेगा और पोस्ट पेड का यह है लैन लाइन का बिल पेडर नहीं यहां से कर सकते ब्रोडबेंड का यहां से यहां से तो काफी कुछ दे रखाया अच्छी है पै मेरे को क्या करना चाहिए यह ऐसी वीडियो बनानी चाहिए टेक्निकल वीडियो कोमेडी या फिर मेनी मिलेश्या की लाइफ स्ट्रीमिंग करनी चाहिए तो यार मेरे को बताओ